जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 2024 से 2025 तक
नौ ऐसी भाग्यशाली राशियाँ हैं जिनको संतान प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के बहुत ही श्रेष्ठ योग बन रहे हैं। ये कह लीजिए कि पुत्र प्राप्ति के 95 परसेंट योग बने हुए हैं। दोस्तों, ये जो हम राशिफल बताते हैं ज्योतिष के अनुसार है और जन्म की राशि पर यह फल 99 परसेंट होता है और प्रसिद्ध नाम से 90 परसेंट फल प्राप्त होता है। दोस्तों, हस्बैंड वाइफ दोनों अपनी जन्म की राशि से अपना योग अवश्य ही देखें। अगर जिस महीने में अगर आपका योग बन रहा है उस महीने में अगर आप कंसीव करते हैं तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होती है। लेकिन उसी महीने में अगर पुत्र प्राप्ति के लिए आप सम दिन और सम तिथि का प्रयोग करते हैं तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, साथ जो चैनल में उपाय बताए जाते हैं आप उनको निश्चित ही किया करें और साथ ही हरिवंश पुराण का श्रवण नित्य प्रति करेंगे तो निश्चित ही आपके कुंडली में कैसे भी ग्रह दोष होंगे वो भी दूर होंगे। दोस्तों, कर्म और भाग्य दोनों जरूरी होते हैं जब आपकी राशि में योग बन रहा है, परंतु आपने गलत दिन का गर्भधारण किया है तो आपको फल भी विपरीत प्राप्त होता है। इसीलिए जब योग के साथ उपाय भी करेंगे तो गर्भधारण में पुत्र की ही प्राप्ति होगी। दोस्तों, सम दिन और सम तिथि का प्रयोग करेंगे तो पुत्र की प्राप्ति होती है और विषम दिन और विषम तिथि का प्रयोग करेंगे तो पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, और जो हम उपाय वीडियो में उपाय बताते हैं उनको आप अवश्य ही किया करें, ताकि अगर आपका किसी प्रकार का दोष है, कोख बंधन है तो वो भी दूर हो सके और आपको संतान की प्राप्ति हो सके। दोस्तों, जिन भी राशियों की कुंडली में देखें पंचम भाव में शुभ ग्रहों का प्रभाव होता है तो उनको अच्छे संतान सुख प्रदान करता है और वहीं पर बृहस्पति स्व राशि या उच्च राशि में होकर शुभ स्थान में हो तो उनको पुत्र संतान के योग बनते हैं।
2024 से लेकर 2025 तक।
नौ ऐसी भाग्यशाली राशियाँ हैं जिनको पुत्र प्राप्ति के 95% योग बने हैं, उसकी जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालती हूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही दोस्तों, इन नौ भाग्यशाली राशियों पर देखिए बृहस्पति की कृपा से इनको पुत्र संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं और भगवान शंकर की इन पर कृपा हो चुकी है। तो आप बृहस्पति की विशेष कृपा पाने के लिए, बृहस्पति को मजबूत करने के लिए गुरुवार के दिन केले की पूजा अवश्य ही किया करें और सोमवार के दिन भगवान शंकर पर पंचामृत से या शुद्ध जल से जलाभिषेक अवश्य ही करें। तो इससे आपको भगवान शंकर की और बृहस्पति की विशेष कृपा प्राप्त होगी और आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, जो नौ भाग्यशाली राशियां हैं उनमें देखिए सबसे पहले वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों की कुंडली में गुरु ग्यारहवें स्थान में गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से इस दौरान आपके भाग्य में वृद्धि होगी, आपके अपने कार्यों में सफलता मिलेगी। इस बीच में आपकी सेहत भी ठीक रहेगी और आप मेष राशि के जातकों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ पुत्र संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। निश्चित ही पुत्र संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों की कुंडली में गुरु दसवें स्थान पर गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपको सभी सांसारिक सुख प्राप्त होंगे, आपका स्वास्थ्य बेहतर बनेगा और आपके भाग्य में वृद्धि होगी। लिहाजा आपको देखिए बहुत ही श्रेष्ठ संतान प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों की कुंडली में गुरु नौवें स्थान पर गोचर करें। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपके रुचि धर्म धार्मिक कार्यों में होगी, दाम्पत्य जीवन में सुख मिलेगा, जीवन साथी का पूरा पूरा साथ मिलेगा, साथ ही धन प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं और बृहस्पति आपको देखिए बहुत ही श्रेष्ठ संतान प्राप्ति के योग बना रहा है।
2024 से लेकर 2025 तक।
पुत्र संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों की कुंडली में गुरु सातवें स्थान पर गोचर करें। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपको अपने गुरुजनों का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा, संतान सुख प्राप्त होगा और श्रेष्ठ विवाह के भी योग बन रहे। जो व्यक्ति इस विवाह के योग्य हैं तो उनकी विवाह होना भी निश्चित है। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के
2024 से लेकर 2025 तक।
संतान प्राप्ति के योग बना रहा है, क्योंकि बृहस्पति छठे स्थान पर गोचर करें। गो, गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपको भूमि, भवन और वाहन का सुख मिलेगा, साथ ही आपको अपने माता पिता का भी पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। आपका स्वास्थ्य भी बेहतर बना रहेगा, आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, आपके जीवन में हर प्रकार का सुख मिलेगा। बृहस्पति की शुभ फल प्राप्त करने के लिए आप कुछ भी पीली वस्तु का, कुछ भी पीले मिठाई का, फल का भोग अवश्य ही लगाया करें बृहस्पतिवार के दिन। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के जातकों की कुंडली में गुरु पाँचवें स्थान पर गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपको धन लाभ प्राप्त होगा, साथ ही आपको संतान प्राप्ति, पुत्र प्राप्ति के भी पूर्ण योग बन रहे हैं और शिक्षा और सरकारी कार्यों में आपको लाभ मिलेगा। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के जातकों की कुंडली में गुरु तीसरे स्थान पर गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर का प्रभाव आपकी आर्थिक स्थिति पर बेहतर होगा और आपका बुरा समय टलने वाला है। गुरु बृहस्पति की विशेष कृपा पाने के लिए आप बृहस्पतिवार के दिन हल्दी का तिलक अवश्य ही लगाएँ। संतान प्राप्ति, पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। थोड़ा से बृहस्पति की कृपा पाने के लिए आप बृहस्पतिवार के दिन केले की पूजा अवश्य ही किया करें। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों की कुंडली में गुरु दूसरे स्थान पर गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपको चौदह सितंबर तक आपके पिता का सुख प्राप्त होगा। मकर राशि के जातकों के लिए बृहस्पति बहुत ही श्रेष्ठ संतान प्राप्ति, धन प्राप्ति के भूमि वाहन और मकान की प्राप्ति में सहयोग कर रहा है। तो आप बृहस्पतिवार के दिन बृहस्पति की कृपा पाने के लिए और भगवान शंकर का पूजन अवश्य ही करें। अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों की कुंडली में बृहस्पति पहले स्थान पर गोचर करेंगे। गुरु के इस गोचर के प्रभाव से आपका धार्मिक कार्यों में विशेष रुचि होगी, आपके पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे, आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी, लिहाजा आपकी आर्थिक जो स्थिति है वो मजबूत होने वाली है। साथ ही आपको देखिए अपने दाम्पत्य जीवन भी सुख प्राप्त होगा और पुत्र संतान प्राप्ति के भी बहुत ही श्रेष्ठ योग बन रहे हैं।
2024 से लेकर 2025 तक।
आपको श्रेष्ठ संतान प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं तो आप सही समय का उपयोग अवश्य ही करें। यानी अगर पुत्र की कामना रखते हैं तो सम दिन और सम तिथि का प्रयोग अवश्य ही करना चाहिए। दोस्तों, ये नौ भाग्यशाली राशियाँ ऐसी हैं जिनको पुत्र संतान प्राप्ति के बहुत ही श्रेष्ठ योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों देखिए, बृहस्पति की कृपा से आपको संतान प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के योग प्राप्त हो रहे हैं। दोस्तों, बृहस्पति की विशेष कृपा पाने के लिए, बृहस्पति को मजबूत करने के लिए बृहस्पतिवार के दिन बृहस्पतिवार के नियम और पूजा अवश्य ही किया करें और साथ ही भगवान शंकर की कृपा से आपको पुत्र संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। तो आप सोमवार के दिन जल अवश्य ही चढ़ाया करें और साथ ही सूर्य देवता को अर्घ अवश्य ही दिया करें, क्योंकि सूर्य देवता पुत्र के कारक माने जाते हैं और साथ ही बृहस्पति देखिए दाम्पत्य जीवन के सभी सुखों को प्रदान करता है। तो आप बृहस्पति के वार के दिन पीला हल्दी का तिलक या पीला चंदन अवश्य ही अपने मस्तक पर लगाया करें। इससे आपका बृहस्पति मजबूत होता है और आपको पुत्र संतान प्राप्ति में श्रेष्ठ योग प्रदान करता है। साथ ही दोस्तों, जो हम चैनल में उपाय बताते हैं तो उनको भी आप अवश्य ही किया करें, जिससे कर्म के साथ भाग्य जो दोनों आपके साथ होंगे तो आपको निश्चित ही मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को।